सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे पॉडकास्ट में। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई आप लोगों ने देखिए सरोज का व्लॉग आ गया, काफ़ी लोगों ने देख लिया होगा, काफ़ी लोगों ने नहीं देखा। तो मेरी जो आज का पॉडकास्ट रहने वाला है वो सरोज के ऊपर है। आपको पता है कि कल सुनीता ने वीडियो बना के बोला था और काफ़ी ज़्यादा इमोशनल भी थी और वो अपनी जगह ठीक थी कहीं ना कहीं, क्योंकि सुनीता ने यही बोला था कि भाई हमारे माँ बाप का घर है, हमारा जब मन करता था हम तब चले जाते थे, क्योंकि घर खुला दिखता था कि हम वहीं पले बड़े हैं, पैदा हुए हैं, जब मन किया चले गए, क्योंकि कोई ना कोई इंसान वहाँ पे रह रहा है। लेकिन अभी वहाँ पे ताला लग चुका है, तो भाई हम लोग कहाँ जाएं। और रही बात देखो आपस में लड़ाई करने की, तो सुनीता ने यही कहा था कि फ़ोन पे लड़ाई कर लो, ये व्लॉग बंद कर दो। और ये बात जो है सपना ने भी बोली थी अपने व्लॉग में। तो उसी का जवाब देते हुए ना सरोज ने आज बोला कि भाई तुम उस टाइम पे कहाँ गए थे जब तुम खुद जो है व्लॉग में लड़ाई करते थे, इतने लंबे लंबे जो है व्लॉग डालते थे लड़ाई वाले, एक दूसरे को जवाब देते हुए, उस टाइम तुमने क्यों नहीं सोचा कि हम व्लॉग ना डाल के जो है फ़ोन पे लड़ाई कर लें। आज जो है मुझे शिक्षा देने चले हैं कि भाई फ़ोन पे लड़ाई कर लो, चलो फ़ोन पे भी लड़ाई कर ले, लेकिन फ़ोन भी तो किसी का नहीं आया, किसी एक इंसान का उनके पास फ़ोन नहीं आया कि चलो फ़ोन पे बात कर लेते हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या है ना, यूट्यूब पे अगर आप वीडियो डालोगे तो व्यूज़ आएंगे, व्यूज़ से आपका एक इनकम सोर्स है। तो बस सबको ये लगता है अगर अपनी बात पहुँचानी है तो आप अपने व्लॉग के थ्रू हम लोग बोल देते हैं। इवन जहाँ पे आज सरोज ने जो वो घर दिखाया, बहुत ही मतलब कि टूटा फूटा सा घर, सामने जो गेट था वो कहीं गेट दिखाई नहीं दे रहा था कि गेट है भी या नहीं है। जहाँ पे पानी की इतनी दिक्कत है, इसने बोला कि पानी की यहाँ बहुत दिक्कत है, हमारे पास एक टैंकी और एक ड्राम है, इसके अलावा कुछ नहीं है। तो भाई वो भी बहुत ज़्यादा जो है ना परेशानियों से कहीं ना कहीं इंसान अपना घर छोड़ने को तब मजबूर होता है जब वो कहीं ना कहीं बिल्कुल कहते हैं नाक तक पानी आ गया। जब तक नाक तक पानी नहीं आ जाता ना किसी के, वो इंसान जो है मजबूर नहीं होगा कभी भी, ना वो घर छोड़ेगा। लेकिन इस टाइम पे उसकी हालत ऐसी थी कि अब वीडियो में जो उसने बताया कि 20 साल तक मैंने इतनी मार उस आदमी से खाई है, इतनी मार मैंने उस आदमी से खाई है कि मुझे मारता था, मैं एक महीना जो है लेटी रहती थी, ठीक है, इतना मारता था कि मैं एक महीना उठ नहीं पाती थी, एक महीने में ठीक होती थी, उसके बाद जो है दोबारा नंबर आ जाता था मेरा पीटने का। मतलब इस टाइप का उसको टॉर्चर किया जाता था। और अब क्या है कि वो तो चलो उस टाइम पिटती, लेकिन अब उसके बच्चों के ऊपर भी हाथ उठाने लग गया है। तो कोई भी माँ अगर होगी ना, कोई भी माँ, वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगी कि उसके बच्चों पे कोई हाथ उठाए। और वो भी ऐसा इंसान जो कि खुद कमाता धमाता नहीं है, घर वालों के ऊपर जो है मतलब कि रोबदारी करना या फिर उनसे पैसे छीन के नशे करना, तो कोई भी इंसान बर्दाश्त नहीं करेगा। जहाँ सपना ने भी ये बात बोली कि भाई दोनों चैनल जो है उसी को दे रखे हैं संदीप ने, वो अपना खर्चा आराम से कर सकती हैं, मैं भी तो अकेली हूँ, मेरी भी तो एक बेटी, आज मैं भी तो कमा खा रही हूँ, मैं थोड़ी किसी के आगे हाथ फैलाती हूँ, तो उनको भी ज़रूरत नहीं है। तो भाई इनका पहले भी एक चैनल था जो कि उन्होंने ले लिया था, उसका नाम भी चेंज कर दिया था। और सपना का भी एक चैनल था पहले जो वो छोड़ के वहाँ से लड़ाई करके आई थी, उसका भी जो है उन्होंने एक फार्म खोला था, उसका नाम रख दिया था। और सबसे अच्छी बात यही है कि भाई देखिए सबके अंदर एक सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, सबकी होती है, ठीक है। तो जहाँ उसने बताया कि मैंने इतने गरीबी के दिन देखे हैं कि पचास रुपये मेरे पास होते थे, सिर्फ पचास रुपये। मैं ये सोचती थी मेरे घर में राशन नहीं है, मैं लाऊं तो लाऊं क्या, मैं करूँ तो करूँ क्या। तो ऐसा नहीं है कि सरोज इतनी ज़्यादा गंदी है या कुछ ऐसा, लोग मतलब comment उसको कर देते हैं, हेट देते हैं। तो भाई उसने भी वो इतनी गरीबी वाले दिन देखे हैं, तभी जाके वो कहीं ना कहीं आज मजबूर हुई है। और घर छोड़ने का फ़ैसला तो उसने काफ़ी दिन पहले भी ले लिया था, क्योंकि कभी कोई बीमार होता था, कभी कोई, कभी लड़ाई झगड़े, तो काफ़ी लोग भी उनको कमेंट्स करते थे कि आपका ये घर शायद ठीक नहीं है, नहीं फल रहा आपको, तो इस घर को आप चेंज कर लो, आप इस घर को चेंज करके चले जाओ। तो चेंज करने का फ़ैसला तो उसने काफ़ी दिन पहले ही ले लिया था। और बात रही देखो सपना और सुनीता की, तो दोनों का जवाब दिया है। जहाँ सपना ने कहा था कि मेरी बहुत बेइज्जती करी थी इन्होंने मेरे पास्ट के बारे में बता के, तो उन्होंने कहा कि भाई तूने तो खुद अपने व्लॉग में सारी चीज़ें बताई है कि मैं किस तरीके से जो है ना घर छोड़ के तन्नू को लेके भागी थी, ठीक है, घर छोड़ के मैं आई थी, तो हमने भी तो वही बताया, हमने कौन सा कुछ और बता दिया पास्ट का। और रही बात सुनीता के हस्बैंड की पास्ट वाले की, तो वो तो उनके घर आता जाता था ऑलरेडी पहले, ये सरोज का कहना है, लेकिन उसको व्लॉग में दिखाना ये चीज़ सरासर गलत है। जो ठीक है उसको ठीक कहा जाएगा और जो गलत है उसको गलती कहा जाएगा। और रही बात armaanmalik की, भाई उसने वही बताया कि भाई देखो उसने हमारा जो करा है मैं उस चीज़ को भूल नहीं रही, और ना मैंने कभी ये बोला कि भाई उसने नहीं करा, उसने हमारा करा है। लेकिन करने के बाद अगर सुनाना, ठीक है, जहाँ तक उसने बोला कि भाई मैं घर में बड़ी थी, फिर भी अगर मेरे को कोई छोटा छोटा मीन शायद वो अपने देवर की बात ही कर रही होंगी, अगर मुझे कोई वो कुछ सुना भी देते थे तो मैं कभी पलट के जवाब नहीं देती थी। और मेरा घर छोड़ने का फैसला भी शायद तभी मैंने लिया होगा जब मैं बहुत ज़्यादा ऊब गई थी इन सबसे। बहुत ज़्यादा देखो सरोज अपने व्लॉग में आज रो भी रही थी कहीं ना कहीं, इसलिए कि वो अकेली है और जिसका पति काम का नहीं है, तो फिर वही है ना, हर इंसान जो है उस इंसान को दबाएगा जिसके पास उसका पति अगर काम का नहीं होगा तो दूसरा इंसान क्या करेगा, उसको दबाने की कोशिश करेगा, कुछ भी बोलो, क्योंकि सपोर्ट में कोई नहीं है। यही कहना सरोज का है कि भाई मेरे मायके में भी आज मेरे पापा नहीं है, एक मेरा भाई भी नहीं है, अगर आज वो लोग होते तो इनकी हिम्मत नहीं होती इतना कुछ कहने की। बात देखो armaanmalik की, उसने तो उस दिन वीडियो में ही बोल दिया कि भाई हमने तुम्हारा करा नहीं करा, ठीक है, हमने जो भी कुछ करा, पर हमारा आज से तुमसे कोई रिश्ता नहीं है, तुम अपना देखो हम अपना देखें। तो वो और बेचारी क्या करेगी, तभी तो उसने बोला कि भाई मैं घर छोड़ने पे मजबूर इसलिए हूँ, वरना मैंने कई बार सोचा था घर छोड़ने की, इसने मुझे ये बोला मैं भी इसको जवाब दूँ या नहीं दूँ, मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ, पर नहीं, मैं सारी चीज़ सह के जो है ना मतलब चुप रहती थी। कहीं ना कहीं वो एक औरत देखो अपना घर बना के रखती है ना ससुराल में, वो शायद इसलिए भी रहती है कि वो अपने बच्चों की वजह से, बस सिर्फ और सिर्फ बच्चे, कि बच्चे हैं, इन बच्चों का जो है ना फ्यूचर ख़राब ना हो, इसलिए वो कहीं ना कहीं दब के रहती है, सबकी बर्दाश्त करती है एक औरत। और रही बात लड़ाई करने की, तो दोनों नंदों को, उनके भाई को है ना मतलब फ़ोन पे बात करनी चाहिए थी, लेकिन उस, Saroj ने तो यही बताया कि भाई एक हफ्ते से किसी का फ़ोन नहीं आया मेरे पास, हर कोई जो है व्लॉग बना बना के सफाई दे रहा है, व्लॉग में समझा रहे हैं मुझे, लेकिन फ़ोन अभी तक किसी का भी नहीं आया। ये है कि भाई तमाशा पूरा बना के रख दिया वाईटी पे, जिधर देखो जहां देखो कभी वो जवाब कभी वो जवाब, क्योंकि चैनल इतने हो गए, चार लोग हैं घर के तो चारों के अपने अपने चैनल है, उसने उसको बोल दिया फिर उसने उसको बोल दिया, वो उसको जवाब देगा, भाई बहन को देगी, बहन भाई को। इवन काफ़ी लोग तो ऐसे हैं कि भाई सपोर्ट करने की जगह मतलब लोग ये बोलने लगे कि कितनी ड्रामेबाज फैमिली है। अब अगर कोई इंसान अगर सच में भी दुखी होगा ना तो ये देख के इंसान ये बोलेगा कि भाई ये तो व्यूज़ के लिए कर रहे हैं, तो फेक Controversy कर रहे हैं, चाहे सच में ही उसके ऊपर बीत रही हो। तो भाई मेरी तो देखो सबसे रिक्वेस्ट है कि जाओ, तुम्हारी भाभी है तुम्हारे घर की, ठीक है, बाकी और दो भाभी भी हैं पर वो घर के ना तो वो इतने रीति रिवाज करती हैं ना कुछ करती हैं, उनको अपनी जो मॉडर्न लाइफ है उसी से फुर्सत नहीं मिल रही है, ठीक है, जो तुम्हारे घर के कुल देवी पूजती हैं सब कुछ तुम्हारा करती हैं वो Saroj ही हैं। जाओ और सारी चीज़ें उसको मना के वापस अपने घर में लेके आओ और अपने भाई को संभालो, है ना। यही एक अच्छे घर का या अच्छे भाई बहन होने का फ़र्ज़ जो है यही होता है। और रही बात सपोर्ट की, तो सभी लोग इस टाइम पे ना Saroj को सपोर्ट कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि वो इस टाइम पे अकेली है, कोई उसका इनकम सोर्स नहीं है, कुछ नहीं है। अब जिसका पति काम का नहीं है तो इनकम कहाँ से आएगी ये बताओ, ठीक है। थोड़ा और वैसे भी वो इस टाइम पे गांव में चली गई है, किराया देना किराया देना आसान नहीं होता, तीस दिन नहीं पता लगते कब तीस दिन निकल गए और फटाफट जो है कि मकान मालिक सामने आके खड़ा हो जाएगा। और रही बात संदीप की, तो देखो वो अपनी वाइफों को इतने अच्छे तरीके से रखता है कि वो एक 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 मैं कह रही हूँ एक सुई भी लेनी होगी तो वो ब्रांड की लेंगी, ठीक है। लेकिन करने की जब बात आती है तो फिर मैंने पाँच हज़ार रुपये दिए, मैंने इतने दिए इतने दिए, मतलब इनके बच्चों को भी स्टैंड कर देते कहीं ना कहीं, ये तुम्हारे ही बच्चे हैं, तुम्हारा ही खून है, है ना। पर काफ़ी लोग ऐसे comment करेंगे क्या उसने ठेका उठा रखा है, नहीं ठेका नहीं उठाया तो बिल्कुल ही ना करो, किसी का नहीं करना तो बिल्कुल नहीं करो, कट कर लो, और करना है तो भाई पूरा करो, फिर मतलब बीच में मत छोड़ो। तो गाइज़ आप लोगों की क्या राय है इस पे comment करके मुझे ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट भी करें Saroj को, क्योंकि इस टाइम पे उसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है सपोर्ट की। सो, अगर आपको ये पॉडकास्ट पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू पॉडकास्ट में, तब तक के लिए बाय।